आज इबने इंशा का जन्म दिन है वही इबने इंशा जिनके लिखी घजल कल चौदवी की रात थी शब भर रहा चर्चा तेरा कुछ ने कहा ये चांद है कुछ ने कहा चेहरा तेरा सुनकर बहुतों ने घजल के माएने समझे हिंदुस्तान के जलंधर की पैदाईश और बटवारे के बाद कराची जावसेब ने इंशा पर जितना हक पाकिस्तान का था बराबर हक हिंदुस्तान का भी था इंशा को गुलाम अली ने भी खूब गया और जगजीज सिंग ने भी बाद में आबिदा परवीन की सूफी आवाज ने इंशा की घजलों को पूरी दुनिया तक पहुँचाया सिर्फ सुना और गाया ही नहीं पढ़ने वालों ने इंशा को खूब पढ़ा भी दुनियावी इश्क से लेकर आध्यात्मिक इश्क तक को अपने शब्दों में ढालने वाले इंशा बहुत रियलिस्टिक भी थे उनके पैने व्यंग इसका नमूना है खासकर उर्दू की आखरी किताब आज सुनिये इवने इंशा के इस किताब से दस बेहद असरकारी व्यंग अंग्रेजों के जमाने में अमीर और जागिरदार एश करते थे गरीबों को कोई पूशता भी नहीं था आज अमीर लोग एश नहीं करते और गरीबों को हर कोई इतना पूशता है कि वो तंग आ जाते है भारत में गाय पवित्र जानवर हैं भारतिये उसका दूद पीते हैं और गोबर से चौका लिपते हैं लेकिन भारत में आदमी को पवित्र जानवर नहीं माना जाता कागस के कपड़े, कागस के मकान, कागस के आदमी, कागस के जंगल, कागस के शेर जरा नम हो तो सब के सब धेर जोडने का नियम सब के लिए अलग-अलग होता है आम लोगों के लिए एक और एक डेड़ होता है क्योंकि आधा तो इंकम टेक्स वाले ले जाते है आदमी को आदमी से गुणा कर दें तो हासिल भी आदमी ही होगा लेकिन जरूरी नहीं कि वो जिन्दा हो डॉक्टर नुस्खा लिखता है खराब लिखावट इसी लिए तो आजकर लोग उतने बीमारी से नहीं मरते जितने की गलत दवाओं के इस्तेमाल से मर जाते है सबसे ठोस दलील अब तक की लाठी ही साबित होई है भेंसों के लिए भी और इंसानों के लिए भी आपने देखा होगा कि कोई शक्स हुकूमत की कुरसी पर बैट जाए तो उठना मुश्किल हो जाता है इससे गुरुत्वा कर्शन का सिध्धान साबित होता है पानी के जोश में आने का तापमान सौ सेंटिग्रेट है इंसान के जोश में आने का तापमान कितना होता है। कपड़ों में कपड़ा लंगोटी, ना दामन का टंटा की कोई पकड़ सके और ना कॉलर की दिक्कत की कोई फाड़ सके। ये कौन सा बैंगन है? ये थाली का बैंगन है। लुड़कता रहता है, तभी तो हर मौसम में तरो ताजा रहता है।